क्या haryana में भाजपा का मार्गदर्शक मंडल हो रहा है तैयार? भाजपा के धुरंधरों से पार्टी लेगी मार्गदर्शन। पार्टी बदलने वालों को संगठन में जिम्मेवारियों का इंतजार और वक्त का तकाजा देखिए, टिकट बांटने वाले टिकट मांगने वालों में तब्दील। साल 2014 में भारतीय जनता पार्टी में मार्गदर्शक मंडल का उदय हुआ। भाजपा के बड़े-बड़े नेताओं को इस मार्गदर्शक मंडल में शुमार कर दिया गया। पार्टी इनके मार्गदर्शन की आज भी कायल है। शायद यही कारण है कि अब haryana में भी भाजपा के भीतर प्रदेश स्तर पर एक मार्गदर्शक मंडल तैयार होने लगा है। इस मार्गदर्शक मंडल में भारतीय जनता पार्टी के धुरंधर शुमार होने की सुगबुगाहट चर्चाओं में बदलने लगी है। haryana भाजपा में मार्गदर्शक मंडल की कल्पना पर बात की जाए तो कई धुरंधर नेताओं का इस मंडल में शुमार होने की चर्चाओं का दौर शुरू हो जाता है। जिस तरह केंद्र के वरिष्ठ नेताओं को मार्गदर्शक मंडल में रखा गया, उसी तर्ज पर haryana में अगर मार्गदर्शक मंडल की बात की जाए तो इसमें सबसे पहले नाम kuldeep bishnoi का आता है। अपने बेटे के राजनीतिक भविष्य के प्रति गंभीर बिश्नोई भाजपा में रहते मार्गदर्शक मंडल में शुमार माने जा रहे हैं। हाल ही में हुए लोकसभा चुनाव की टिकट से महरूम रहे kuldeep bishnoi के पुत्र भव्य बिश्नोई को आदमपुर से विधानसभा की टिकट तो पक्की है। टिकट के अलावा kuldeep bishnoi के लिए भाजपा की ओर से कोई सौगात नहीं है। फिलहाल न तो उनके पास पार्टी और न ही संगठन में कोई दायित्व है और न ही मिलने की उम्मीद है। ऐसे में kuldeep bishnoi का नाम भारतीय जनता पार्टी के मार्गदर्शक मंडल की ओर इशारा कर रहा है। दूसरा नाम सामने आता है ashok Tanwar का। लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की टिकट के साथ पार्टी में शामिल हुए डॉक्टर ashok Tanwar को भी अभी तक पार्टी व संगठन में जिम्मेवारियों का इंतजार भर है। एक सप्ताह पहले ही रोहतक में आयोजित हुई भाजपा की संगठन के आयोजन में सिरसा से सुनीता दुग्गल राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य के ओहदे के साथ मंच पर विराजमान थी, जबकि ashok Tanwar पीछे की एक कतार छोड़कर चौथी कुर्सी पर विराजमान थे। लोकसभा चुनाव में हार के बाद डॉक्टर ashok Tanwar की पार्टी में निष्क्रियता मार्गदर्शक मंडल की ओर ही इशारा कर रही है। अब बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी के मूल नेताओं की। इनमें अव्वल नाम आता है पूर्व गृह मंत्री anil vij का। मनोहर लाल खट्टर के साढ़े नौ साल के कार्यकाल के बाद नायब सैनी मुख्यमंत्री पद पर आसीन होते ही anil vij की आपत्ति का विवाद सार्वजनिक हो गया। मान मनव्वर का दौर भी खूब चला, परंतु anil vij की नाराजगी चलती रही। अब उनकी सक्रियता भी नाराजगी के घेरे में है, जिसके कारण उन्हें भी मार्गदर्शक मंडल में शुमार किए जाने की चर्चाओं में। हम आपको बता दें कि भाजपा की ओर से ऐसा कोई मार्गदर्शक मंडल नहीं है, लेकिन जानकारों की राय शुमारी से मार्गदर्शक मंडल की कल्पना की जाए तो भाजपा के इन्हीं धुरंधरों के नाम सामने आ रहे हैं। खैर, अगला नाम इस मार्गदर्शक मंडल के लिए अगर सामने आता है तो वो है भाजपा के दिग्गज नेता op dhankhar का। मनोहर लाल खट्टर के मोहपाश में बंधे op dhankhar फिलहाल दिल्ली भाजपा संगठन में सक्रिय हैं और मनोहर लाल खट्टर भी केंद्रीय मंत्री हैं। haryana में मार्गदर्शक मंडल की कल्पना के साथ ही op dhankhar का नाम भी शुमारी में लिया जा रहा है। इसके बाद मार्गदर्शक मंडल के लिए कैप्टन अभिमन्यु का नाम भी लिया जा रहा है। लोकसभा चुनाव में hisar संसदीय सीट से टिकट के प्रबल दावेदार रहे कैप्टन अभिमन्यु फिलहाल नारनौंद विधानसभा से टिकट के प्रबल दावेदार हैं। haryana में वित्त मंत्री रह चुके कैप्टन अभिमन्यु को पार्टी का दिग्गज व वरिष्ठ नेता मानते हुए मार्गदर्शक मंडल के साथ जोड़े जाने की चर्चाएँ परवान पर हैं। मानना यह है कि अगर haryana में मार्गदर्शक मंडल का गठन होता है तो उस मंडल में पार्टी के लिए बेहतरीन और लाभकारी मार्गदर्शन के लिए अनुभवी और बड़े नेताओं की दरकार रहेगी। haryana के ऐसे ही अनुभवी और मेहनतकश भाजपा नेताओं में शिक्षा मंत्री रहे rambilas sharma का नाम भी सुर्खियों में है। कमल का फूल haryana में उगाने और खिलाने में खुद के अहम योगदान का दावा करने वाले rambilas sharma बीते 10 सालों में कभी राज्यसभा सीट तो कभी प्रदेश की बागडोर की उम्मीदों को जेहन में दबाए हैं।
फिलहाल आने वाले विधानसभा चुनावों में उम्मीदवारी के दावेदार भी हो सकते हैं, परंतु भाजपा की युवा ब्रिगेड में दिग्गज नेता rambilas sharma का नाम मार्गदर्शक मंडल बने तो उसमें शामिल किए जाने की चर्चाओं में भी लिया जा रहा है। नेत्री kiranchoudhary के भाजपा में आने के बाद अभी उनका नाम राज्यसभा सीट के लिए प्रबल दावेदारी में माना जा रहा है, परंतु इसी के साथ जानकारों का मानना यह भी है कि दो साल के कार्यकाल की यह राज्यसभा सीट अपना समय पूरा होने के बाद kiranchoudhary का रुख भी भाजपा में रहते मार्गदर्शक मंडल की ओर होना तय माना जा रहा है। जानकारों से चर्चा में उभर कर सामने आए इन धुरंधर नेताओं के नामों पर आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर साझा करें। पेज एट नून चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया ज़रूर करें। शुक्रिया।